हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज के इस वीडियो में हम लोग centrifugal pump के नेम प्लेट को रीड करना सीखेंगे। ये एक किर्लोस्कर ब्रदर्स का नेम प्लेट है centrifugal pump का, तो इसको रीड करेंगे और जानेंगे कि एक एक पॉइंट्स का मतलब क्या है। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। अगर चैनल में नए हैं और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट, वीडियो में बने रहिएगा अंत तक। तो नेम प्लेट का ये जो डिटेल्स देख रहे हैं ये हर एक पंप में आपको देखने को मिलेगा पंप के ऊपर, और इसी से आप लोगों को पंप का पार्ट्स वगैरह भी मंगाना पड़ता है और बहुत सारा चीज़ की जानकारी आपको इसी नेम प्लेट से ही मिलती है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए ऊपर लिखा हुआ है पंप टाइप। पंप टाइप में लिखा हुआ है U P two hundred by thirty eight. तो इसका मतलब क्या है? सबसे पहले तो पंप टाइप या पंप मॉडल जो लिखा हुआ रहता है उसी से आप लोग इस पंप का जो भी मॉडल लिखा रहेगा उस पंप का सारा पार्ट्स का ऑर्डर कर सकते हैं। bearing का, स्लीव का, इम्पेलर का, सारा चीज़ आप लोगों को मॉडल देखकर ही मंगाना पड़ता है दोस्तों। तो मॉडल जो होता है वो बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ होता है। तो आप लोगों को क्या करना चाहिए, अगर को कहीं पे पंप इंस्टॉल है तो टेग का, उसका जो नेम टैग होता है, नेम प्लेट होता है, उसका एक फ़ोटो लेकर रख लीजिए, क्योंकि ये ख़राब हो जाएगा तो आगे चल के आप लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा, उसका मॉडल नंबर आप लोगों को पता नहीं चल पाएगा। अब समझते हैं कि मॉडल नंबर में क्या-क्या लिखा हुआ रहता है। U P two hundred by thirty eight जो लिखा हुआ है ये मॉडल तो है, ये आप लोगों को क्लियर हो गया, इसी से आप लोग सारा पार्ट्स वगैरह मंगा सकते हैं। साथ ही जो two hundred by thirty eight है इसका भी कुछ मतलब होता है दोस्तों। टू हंड्रेड जो बता रहा है वो पंप में जो डिस्चार्ज पाइपलाइन कनेक्टेड होगा उसका साइज बता रहा है टू हंड्रेड होना चाहिए, डिस्चार्ज पाइप का जो साइज है। साथ ही बाई थर्टी एट जो दिखा रहा है, थर्टी एट वो क्या दिखा रहा है, इम्पेलर का डाया बता रहा है थर्टी एट, थर्टी एट सेंटीमीटर, वो सेंटीमीटर में बता, बताता है दोस्तों। तो इस तरह से जब भी मॉडल में टू हंड्रेड बाई थर्टी एट लिखा हो या कुछ और लिखा हो, हंड्रेड बाई ट्वेंटी एट लिखा हो, कुछ भी लिखा हो, तो पहला जो डिजिट रहता है जैसे कि टू हंड्रेड है, वो उस पाइप का कनेक्टेड होने वाला डिस्चार्ज पाइप का जो साइज है वो बता रहा है, और थर्टी एट का मतलब है इम्पेलर का डाया थर्टी एट सेंटीमीटर है।
यहाँ आप लोगों को क्लियर हो गया होगा दोस्तों। यहाँ पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखे हुए हैं, लेकिन जो जो आपको ज़रूरत पड़ेंगे, जैसे पंप टाइप, टोटल हेड कितना होता है, डिस्चार्ज कितना होता है, इम्पेलर डाया कितना होता है, साइज का मतलब क्या है, स्पीड का मतलब क्या है, यही पॉइंट को हम लोग जानेंगे। बाकी जो यहाँ पे देख रहे हैं पंप नंबर और आपको यहाँ पे बाकी जो नंबर लिखे हुए हैं इसका ज़रूरत नहीं है, वो पंप के हिसाब से टैगिंग किया जाता है दोस्तों। अब हम लोगों ने टाइप को और मॉडल को समझ लिया, बहुत ही इंपॉर्टेंट है टाइप और मॉडल। अब समझेंगे हम लोग टोटल हेड। टोटल हेड का क्या मतलब है। टोटल हेड यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है फोर्टी एम। तो हेड का मतलब होता है दोस्तों कितनी ऊंचाई तक, जहाँ पे पंप इंस्टॉल है वहाँ से कितनी ऊंचाई तक वो फ्लूइड को डिस्चार्ज करेगा, लिक्विड को डिस्चार्ज करेगा, वो बताता है। तो फोर्टी एम लिखा हुआ है, मतलब फोर्टी मीटर ऊपर तक ये पानी को भेज सकता है ये वाला पंप। आपके वहाँ जो पंप इंस्टॉल हो उसके ऊपर देख लीजिए कि कितने मीटर ऊपर तक वो पानी को भेज सकता है। हेड का मतलब, टोटल हेड का मतलब होता है कि सक्शन से लेकर डिस्चार्ज तक का जो ऊंचाई रहता है उसको हेड बोला जाता है दोस्तों। अब डिस्चार्ज के बारे में समझ लेते हैं। डिस्चार्ज यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है 465 मीटर क्यूब पर आवर। बहुत ही अच्छा डिस्चार्ज करता है ये पंप दोस्तों। वन मीटर क्यूब बराबर एक हज़ार लीटर होता है। सोच के देखिए, one metre cube per hour अगर लिखा हुआ रहता तो एक हज़ार लीटर एक घंटा में होता। चार सौ पैंसठ मीटर क्यूब पर आवर ये पंप जो है डिस्चार्ज कर सकता है। वो डिस्चार्ज को आप लोगों को बता रहा है दोस्तों। इम्पेलर डाया, इम्पेलर डाया जो मैंने ऊपर बताया वही चीज़ है, यहाँ पे एम एम में लिखा हुआ दोस्तों, 370 एम एम लिखा हुआ है दोस्तों इम्पेलर का डाया। अगर आप लोग इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करोगे तो 38 सेंटीमीटर ही होगा। और यहाँ पे इम्पेलर डाया एम एम में लिखा है, इसीलिए 370 एम एम लिखा हुआ। ये इम्पेलर का जो आउटर डाया है उसको बता रहा है दोस्तों। अब साइज, यहाँ पे एक देखिए पॉइंट लिखा हुआ साइज 200 बाई 280। तो जो 200 है दोस्तों वो डिस्चार्ज पाइपलाइन का, जो पंप का डिस्चार्ज पाइपलाइन कनेक्टेड होगा उसका साइज बता रहा है। और 280 जो है वो सक्शन लाइन का साइज बता रहा है दोस्तों। ये पाइपलाइन का साइज बताता है, साइज का मतलब 200 डिस्चार्ज लाइन का और 280 सक्शन लाइन का। कभी भी डिस्चार्ज लाइन से सक्शन लाइन का जो डाया रहता है वो बड़ा रहता है दोस्तों, इसको आप लोगों को पता होना चाहिए।
अब स्पीड, स्पीड देखिए यहाँ पे 1500 आरपीएम रनिंग पर मिनट, ये एक मिनट में 1500 बार घूमना चाहिए, तभी ये सारा जो आपको डिस्क्रिप्शन दिख रहा है ये सारा मिलेगा, नहीं तो ये ऊपर और नीचे भी हो सकता है। अगर 1500 के आरपीएम में ये घूमेगा तो ये जो डिस्क्रिप्शन पूरा टेक के ऊपर, नेम टेक के ऊपर दिया हुआ है, ये एक्यूरेट काम करेगा। जो डाया दिया गया है पाइपलाइन का, अगर आपने वो इंस्टॉल किया तभी ये सारा डिस्क्रिप्शन सही रहेगा, नहीं तो डिस्क्रिप्शन चेंज हो जाएगा दोस्तों। तो जो टैग में लिखे रहे उसी साइज का पाइप आप लोग इंस्टॉल करें, suction pipe, discharge pipe, RPM उतना होना चाहिए, इस बात का भी ध्यान आप लोगों को रखना पड़ेगा दोस्तों, तभी जो टैग में सारा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है वो मैच करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। डिस्चार्ज अगर सोचिए 465 मीटर क्यूब दिया है, अगर आपने सक्शन 280 का आपने सक्शन का पाइप लगाया और डिस्चार्ज का पाइप 200 mm का लगाया जो कि टैग में लिखा हुआ है, तभी इसका डिस्चार्ज चार सौ पैंसठ मीटर क्यूब होगा बराबर। अगर आपने पाइपलाइन उस पर छोटा लगा दिया तो चार सौ पैंसठ मीटर क्यूब आपको नहीं मिल पाएगा दोस्तों। तो जो टैग में साइज दिए रहे सक्शन पाइप का, डिस्चार्ज पाइप का, वही साइज का सक्शन और डिस्चार्ज पाइप आप लोगों को इंस्टॉल करना है। स्पीड 1500 आरपीएम रनिंग पर मिनट या रोटेशन पर मिनट आप बोल सकते हैं इसको, तो 1500 बार एक मिनट में ये घूम जाता है। अब यहाँ पे एक लिखा हुआ है देखिए, रिकमेंडेड प्राइम मूविंग रेटिंग, ये जो दिखा रहा है 127 हॉर्स पावर, ये मोटर का साइज बता रहा है, मोटर का हॉर्स पावर बता रहा है कि कितने हॉर्स पावर का मोटर उस पंप में आप लोगों को कनेक्ट करना है। तो जो भी हॉर्स पावर का मोटर कनेक्ट करने के लिए बोला जाए उसी साइज का ही मोटर आप लोगों को कनेक्ट करना है, उससे कम या उससे ज़्यादा आप लोगों को नहीं कर देना है। इससे भी जो टैग का सारा डिटेल्स है, जो डिस्चार्ज दिया हुआ है, जो टोटल हेड दिया हुआ है, वो सारा चेंज हो जाएगा दोस्तों। तो जो पहला होता है पंप का टाइप या पंप का मॉडल, उससे आप लोग सारा पंप का पार्ट्स मंगा सकते हैं दोस्तों। टोटल हेड का मतलब होता है कि कितनी ऊंचाई तक वो लिक्विड को या वाटर को डिस्चार्ज करेगा। डिस्चार्ज का मतलब होता है कि कितना पानी एक घंटे में वो डिस्चार्ज करेगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए चार सौ पैंसठ metre cube per hour discharge कर कर रहा है दोस्तों। इम्पेलर डाया का होता है, आउटर डाया बता रहा है इम्पेलर का साइज जहाँ पे लिखे रहे, जैसे यहाँ पे 200 और 280 लिखा हुआ है तो वो सक्शन और डिस्चार्ज पाइपलाइन का साइज बता रहा है। आरपीएम का मतलब रोटेशन पर मिनट होता है।
उसका आप लोगों को देख लेना है, उस पर टैग में कितना दिया हुआ है उसी रोटेशन का मोटर भी आप लोगों को लगाना है, उतना ही आरपीएम का मोटर आप लोगों को उस पर इंस्टॉल करना है दोस्तों। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी अच्छा सीखने मिला, नॉलेज मिला तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।